ब्रेट की स्लाइस और उसके एज़स को इस तरह ट्रिम कर लेंगे आप इन एज़स को बाद में इसके ब्रेट क्रम्स बना सकते हैं और हमें यह आपे ब्रेट बिलकुल फ्रेश लेनी है अब उस ब्रेट के पीस को हम इस तarka rolling pin से बिलकुल थिन रोल कर लेंगे अब हम एक और ब्रेट की स्लाइस लेंगे और उस पे हम अच्छे से लगा लेंगे चीज प्रेड जो अमुल की चीज प्रेड आती है यहाँ पर मैंने वही यूज किया है अब चीज प्रेड बहुत ही अच्छे से जेनरिसली लगा सकते है नेक्स्ट हम अपने इस थिन स्लाइस के वे ब्रेड पीस को उस पे स्टिक कर लेंगे तो चीज बर्स्ट की ये हो गई है पहली लेर नेक्स्ट हम इस पे अप्लाई कर लेंगे पीजा सॉस यह पीजा सॉस मैंने घर पर बनाई है, मैं इसकी लिंक आपको उपर दे दूँगी अब आम इसमें ग्रेट कर लेंगे प्रोसेस चीज और मॉजरेला चीज तो चलिए अब आम इसमें टॉपिंग्स रख लेते तो चलिए अब हम इसे टोस्ट कर लेते हैं तो यहां पर एक टवे पर मैंने लिया है वान टेबल स्पून बटर और जैसी बटर मेल्ट हो जाएं अपने इस पीजा ब्रेड को उस पर रखेंगे और अच्छे से उसके बेस पर बटर को अप्लाई कर लेंगे अब हम इसे कवर करके कुक करेंगे लो टू मीडियम फ्लेम पर फाइव टू सिक्स मिनिट्स के लिए तो यहां पर फाइव टू सेवन मिनिट्स हो गए और लीजे हमारी जो चीज़े वह अच्छे से मेल्ट हो गई हम इसे निकाल लेते हैं तो लीजिए हमारी चीज़ बर्स पीजा बिलकुल रेदी है और अप चीज़ पूल देख रहे हैं तो आप इस रेसिपी को जरूर बनाए फटा फट बन जाती है और इसली अवेलिबल है इसके सारे इंक्रीडियन्स आप इस रेसिपी को बनाए और मेरे इस चैनल को लाइक शेर और सब्सक्राइब करना बिलकुल ना भूले थैंक यू फो वाचिंग मैं चैनल कर दो दो आप बनाए और में चैनल